नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा foreign policy of the Mughals. मुगलों की बात की जाए तो तिमुरिद ओरिजिन था इनका। आपको पता है कि second half of the fifteen century, लगभग 1450 की बात हो रही है, तीन इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज थी। एक तो थी उज़्बेक डायनेस्टी, एक थी Safavid डायनेस्टी, एक थी ओटोमन एम्पायर। नहीं समझ में आया? मैं बताता हूं। ये रहा इंडिया, इधर है पाकिस्तान, इधर है आपका अफगानिस्तान, इधर है आपका ईरान। हालांकि पाकिस्तान ईरान आपके साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, मैप ठीक से नहीं बता पा रहा हूं मैं। सेंट्रल एशियन कंट्रीज जहां पे भी है वहां पे है ट्रांस ऑक्सियाना। ट्रांस ऑक्सियाना के ज्यादातर इलाके में उज़्बेक्स का कब्जा था। पहले यहाँ पे एक तिमुरिद डायनेस्टी भी होती थी। तिमुरिद डायनेस्टी जब डोमिनेंट थी, बहुत बड़े इलाके में इनका कब्जा था। बाद में तिमुरिद डायनेस्टी कमजोर पड़ी तो उज़्बेकों का कब्जा होने लगा। ईरान के इलाके में ज्यादातर आपका Safavid डायनेस्टी का कब्जा था। इटली वाले इलाके में पहुंच जाओगे एनातोलिया में, तो वहां पे ओटोमन एम्पायर का कब्जा था। तो इसी तिमुरिद डायनेस्टी से निकल के आया था बाबर। बाबर इंडिया की तरफ आया और उसने मुगल डायनेस्टी की इंडिया में शुरुआत की। अब ये जो ट्रांस ऑक्सियाना वाला इलाका था ना, उज्बेकिस्तान उसके आसपास का जो इलाका था, वहां पे तिमुरिद डायनेस्टी थी और इस तिमुरिद डायनेस्टी के अंदर Uzbeks लड़ रहे थे। तो तिमुर और उज़्बेक की बनती नहीं थी। मैंने आपको बाबर की जब स्टोरी बताई थी, बाबर तिमुरिद डायनेस्टी को बिलोंग करता था और बाबर किसके अगेंस्ट लड़ रहा था? Uzbeks के अगेंस्ट। इन Uzbeks ने ओवरऑल बाबर को उसके इलाकों से भगा दिया, समरकंद और उसके फरगाना के आसपास के इलाके से भगा दिया, और बाबर इंडिया में एंट्री मारेगा और इंडिया में मुगल डायनेस्टी की वो स्थापना करेगा। तो एक चीज तो यहां पे क्लियर हो गई कि उज़्बेक की मुगलों से बनती नहीं थी। क्योंकि मुगलों को आप कह सकते हो कि they were an offshoot of Timurid dynasty, तो Uzbeks और Mughals वो थे यहां पे दुश्मन। क्योंकि इसी तिमुरिद डायनेस्टी का था आपका बाबर, और बाबर को उज़्बेकों ने भगाया था, ठीक है, समरकंद और फरगाना के आसपास के इलाके से। ओके, उज़्बेकों की एक और डायनेस्टी से लड़ाई हो रही थी और वो डायनेस्टी थी Safavid डायनेस्टी। ठीक है, Safavid डायनेस्टी का खुरासन के ऊपर क्लेम था। खुरासन प्लेट्यू एक ऐसा प्लेट्यू जो कि सेंट्रल एशिया को ईरान के साथ जोड़ता है। ट्रेड जो ज्यादातर है आपका चाइना का, वो इस पर्टिकुलर जगह से निकलता है, खुरासन प्लेट्यू से। तो खुरासन के लिए जो ईरान था, Safavid डायनेस्टी थी, वो भी लड़ रही थी, उज़्बेक भी यहां पे लड़ रहे थे। अब समझिए, एक तरफ इंडिया में आपके Mughals हैं, ऊपर सेंट्रल एशिया उसके साउथ साउथ में Uzbeks आ गए, नीचे ईरान में आपके Safavids हैं। अब उज़्बेक Safavid के साथ भी लड़ रहे हैं, उज़्बेक मुगलों के साथ भी लड़ रहे हैं। उज़्बेक मुगलों के साथ क्यों लड़ रहे हैं तो मैंने बता दिया, उज़्बेकों की तिमुरिद डायनेस्टी से बनती नहीं थी और मुगल वंश की स्थापना बाबर ने की थी और बाबर तिमुरिद डायनेस्टी का था, तो ऑब्वियसली बात है मुगलों उज़्बेक की बनेगी नहीं। और जैसा कि मैंने बताया कि जो खुरासियन प्लेट्यू, खुरासन प्लेट्यू, ये जो खुरासन पठार है, ये सेंट्रल एशिया और ईरान को लिंक करता है। इस पठार के कंट्रोल के लिए Safavid डायनेस्टी ईरान की और उज़्बेक आपस में लड़ रहे थे। तो अब तो दुश्मन का, जैसे फॉर एग्जांपल उज्बेक है, उज्बेक मुगलों से भी लड़ रहे हैं, उज्बेक आपका सफाविद से लड़ रहे हैं, तो नेचुरली सफाविद और मुगल आपस में एक दूसरे के दोस्त हो जाएंगे। तो यहाँ पे सफाविद और मुगलों ने मिलकर एक अलायंस कर लिया और वो ऑब्वियसली बात है उज्बेक के अगेंस्ट हो गए। लेकिन इस अलायंस में भी बहुत खटासें थी, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि ये वही सफाविद डायनेस्टी है जिसने कांदाहार के ऊपर कब्जा कर लिया था जहांगीर के समय पे, जब जहांगीर शाहजहां को भेज रहा था कि जाके रिबेलियन दबाओ, लेकिन शाहजहां गया नहीं। तो सफाविद और मुगल्स मिलके यहाँ पे उज्बेकों के अगेंस्ट हो गए। ठीक है भाई, ओवरऑल अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम थी, उज्बेक्स थे सुन्नी मुस्लिम, मुगल्स थे सुन्नी मुस्लिम, और ये जो सफाविद रूलर्स थे ईरान के, ये शिया थे। अब यहां पे उज्बेकों को लगा कि चूंकि ये मुगल रूलर सुन्नी हैं और ये जो सफाविद वाले हैं ये शिया हैं, तो इनके बीच में दोस्ती नहीं हो सकती। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, मुगल बहुत ब्रॉड माइंडेड थे और अपने ब्रॉड माइंडेडनेस के चलते उन्होंने धर्म के नाम पे, सेक्टेरियनिज्म के नाम पे सफाविद से एक लिमिट से ज्यादा लड़ाई नहीं की। तो उज्बेकों को इस बात से बड़ी प्रॉब्लम थी कि ये मुगल सुन्नी है तो सफाविद के साथ दोस्ती कैसे करके बैठे हैं, सफाविद तो शिया हैं। लेकिन मुगल बहुत ब्रॉड माइंडेड थे, वो इतने सेक्टेरियनिज्म पे भरोसा नहीं रखते थे। तो जब मुगल ओवरऑल यहाँ पे सेक्टेरियनिज्म नहीं दिखा रहे हैं तो उज्बेक अपना दिमाग लगाएंगे। अब उज्बेक अपना दिमाग कैसे लगाएंगे? अफगानिस्तान के इलाके में और ये जो पाकिस्तान का बलूचिस्तान प्रोविंस है, पाकिस्तान का भी जो वेस्टर्न इलाके का बलूचिस्तान प्रोविंस है, यहां पे जो ट्राइब्स थी ये सुन्नी ट्राइब्स थी, इनको भड़काना शुरू करेंगे उज्बेक्स। उज्बेक्स इन ट्राइब्स को भड़काएंगे और बोलेंगे कि तुम मुगल सल्तनत के खिलाफ बगावत करो। समझ गए? तो पेशावर, काबुल, अफगानिस्तान का बहुत बड़ा इलाका, आज की डेट के पाकिस्तान का वेस्टर्न इलाका, इन इलाकों में जो अफगान और बलोचीज रहते थे, इनको उज्बेकिस्तान के जो रूलर्स थे वो भड़काने लगे, उज्बेक्स भड़काने लगे। उज्बेकिस्तान नहीं बोलना चाहिए, उज्बेक ट्राइब बोलना चाहिए। तो उज्बेक्स भड़काने लगे। किसके खिलाफ भड़काने लगे? मुगलों के खिलाफ भड़काने लगे। किस बेसिस पे भड़काने लगे? तो रिलीजियस सेक्टेरियनिज्म के बेसिस पे भड़काने लगे। तो ये पॉलिटिक्स तो यहां पे सफाविद की, मुगलों की और उज्बेक की चली रही थी। इस पॉलिटिक्स के बीच में एक और यहां पे प्लेयर निकल के आएगा जिसका नाम है Ottoman Turks. ये Ottoman Turks भाई बड़े पावरफुल थे अपने इलाके में, तो जबरदस्त पावरफुल, इससे बड़ी शायद को जायदी कोई मुस्लिम ताकत आज तक आई है। तो ये जो ओटोमन, जिसको आप उस्मानली टर्क्स भी बोलते हैं, इनकी पॉलिटिक्स भी डोमिनेंट हो रही थी। ये जो अर्तुगरुल गाजी नाम का जो सीरियल आता है ना, इस अर्तुगरुल गाजी में जो अर्तुगरुल दिखाया गया है वो अर्तुगरुल काई ट्राइब का लीडर था। उस अर्तुगरुल का जो बेटा था ना, वही आप कह सकते हैं कि ये पहला रूलर था आपका ओटोमन अंपायर के टर्क्स का। उसने एक्चुअली में ओटोमन अंपायर को फाउंड किया था। एक्चुअली में ओटोमन अंपायर की ताकत को स्टैब्लिश किया था। वो अर्तुगरुल का बेटा था, इसलिए जो अर्तुगरुल गाजी नाम का जो सीरियल आता है वो दुनिया भर में बहुत फेमस है, वो जो टर्किश सीरीज है। बहरहाल जो पहला रूलर था, मेन पहला रूलर उस्मान, ठीक है ना, Ottoman Turks का, इसने बहुत बड़ा इलाका था एशिया माइनर का और ईस्टर्न यूरोप का, इसके ऊपर कब्जा किया था, सीरिया के ऊपर कब्जा किया, इजिप्ट के ऊपर, अरेबिया के ऊपर ओटोमन अंपायर का कब्जा हो गया पंद्रह सौ उनतीस तक। और इन ओटोमन अंपायर को सुल्तान ऑफ रम का खिताब भी दिया गया खलीफा के द्वारा, जो कि उस समय पर कायरो में रहता था। लेकिन अब प्रॉब्लम थी, ये जो Ottoman Turks थे ये भी सुन्नी थे। आप समझिए, ये आपको समझ, फिर से मैप देखो, ये इंडिया है, इधर पाकिस्तान है, इसके ऊपर अफगानिस्तान है, इधर ईरान है। ईरान से थोड़ा और वेस्ट चलते चले जाओगे तो इराक वगैरह आएगा, फिर टर्की पहुंच जाओगे। अब ये जो ईरान वाला इलाका है, यहाँ Safavid अंपायर है, शिया पावर है, और ये जो टर्की के आपके Ottoman Turks हैं ये सुन्नी है। अब ये शिया सुन्नी भी तो आपस में लड़ेंगे, तो इन शिया पावर Safavid से उज़्बेकों को प्रॉब्लम है, इन शिया पावर Safavid से Ottoman Turks को भी प्रॉब्लम है। क्योंकि ओटोमन सुल्तान को लगा ये अगर ओटोमन सुल्तानों का इलाका है तो इसके ईस्टर्न फ्लैंक, फ्लैंक पे है Safavid अंपायर, और Safavid अंपायर शिया सेक्ट को फॉलो करता है। और शिया विवाद और सुन्नी विवाद आपको पता है कि भाई मुस्लिम धर्म के अंदर ये जो दो विवाद बहुत बड़े हैं, मतलब इन फैक्शंस के बहुत सारे आइडियोलॉजिकल व्यू पॉइंट्स मैच नहीं करते हैं। तो इसके चलते अब यहाँ पे ओटोमन सुल्तान के बीच में और Safavids के बीच में एक जंग सी यहाँ पे शुरू हो जाएगी। पंद्रह सौ चौदह में एक बैटल भी हुआ था जहां पे टर्किश सुल्तान ने शाह ऑफ ईरान को हरा दिया था। ये जो ओटोमन्स थे ये Safavid डायनेस्टी ऑफ ईरान के साथ लड़े थे बगदाद के कंट्रोल के लिए, नॉर्दर्न ईरान के कंट्रोल के लिए, इराविन नाम की जगह है वहां के कंट्रोल के लिए। ओके, धीरे धीरे करके इन Ottoman Turks ने अरेबिया के, सऊदी अरेबिया के आसपास के कोस्टल इलाकों पे अपना कब्जा किया। पर्शियन गल्फ से और इंडियन वाटर्स से पोर्तुगीज को भगाने की कोशिश की। पोर्तुगीज को जो भगाने वाली कोशिश है, इसको मैं पहले भी Satish Chandra Medieval History के साथ डिस्कस कर चुका हूं। ओटोमन अंपायर के तो कुछ एक्सपेडिशंस इंडियन कोस्ट तक भी आए थे, ये सब मैंने पहले पढ़ाया है, अगर आपने मेरी वीडियोस पहले से देखी होंगी आपको याद होगा। तो अब यहां पे देखिए, Ottoman threat from the west made the Persians keen to befriend the Mughals. समझिए, यहां पे एक बैलेंस ऑफ पावर्स आपको बनता नजर आ रहा है। तो इंडिया के अंदर मुगल, इन मुगलों की दोस्ती है पर्शियंस से। ये पर्शियंस ऊपर उज़्बेकों के साथ लड़ रहे हैं और इधर ओटोमन अंपायर के साथ लड़ रहे हैं। तो ओटोमन अंपायर और उज़्बेक Safavid के अगेंस्ट लड़ रहे हैं। Safavids बीच में घिर ना जाएं इसलिए Safavids ने मुगलों से दोस्ती कर ली। क्योंकि Safavid को लगा कि अब मुगलों से लड़ाई होने लगी तो फिर तो ओटोमन, मुगल और उज़्बेक तीनों मिल जाएंगे, फिर तो हम तो बचेंगे ही नहीं। तो यहाँ पे बैलेंस ऑफ पावर की जरूरत थी, और वो बैलेंस ऑफ पावर कैसे स्टैब्लिश, तो ईरान का Safavid एम्पायर मुगलों के साथ अलायंस बना के बैठा था और उज़्बेक की जो ट्राइब थी वो Ottoman Turks के साथ एक प्रकार से कह सकते हो अलायंस बना के बैठी थी। अब उतना तगड़ा अलायंस नहीं था उज़्बेक का Ottoman Turks का, लेकिन Safavid डायनेस्टी को लगा कि कहीं ये मुगल, ओटोमन और उज़्बेक तीनों मिलकर उसके अगेंस्ट ना हो जाएं, इसलिए इन Safavid एम्पायर ईरान शाह जो ईरान का था उसने मुगलों के साथ अपने रिश्ते को अच्छा बना के रखा। तब चूंकि मुगलों की ईरान के साथ अच्छी बन रही थी तो सेंट्रल एशिया वाला जो ट्रेड था इंडिया का वो भी काफी अच्छा हो रहा था। एक बात और बता दूं आपको, यहां उज़्बेक पावर्स ने बहुत कोशिश की है कि कैसे करके मुगलों को अपनी तरफ मिला लिया जाए, लेकिन मुगलों ने उज़्बेकों के साथ हाथ मिलाने से मना कर दिया। क्यों मना कर दिया? उसका एक ही रीजन था, क्योंकि इस रीजन के बैलेंस ऑफ पावर को ये मुगल बिगाड़ना नहीं चाहते थे। अब खास बात यहां पे यह है कि मुगल्स भले ही लैंड पे बड़े ताकतवर थे, बट समुंदर में वो उतने ताकतवर नहीं थे। अगर ये मुगल समुंदर में ताकतवर होते तो डेफिनेटली टर्की के अंदर जो ओटोमन एम्पायर था इसके साथ कुछ ना कुछ रिश्ते बनते हमारी मुगल एम्पायर के, पर उतने बने नहीं। इनफैक्ट इन समुंदर में, ये जो यहाँ पे इंडिया है, इस तरफ अगर आप चले जाओगे तो पर्शियन गल्फ आता है, तो ये जो पूरा का पूरा समुंदर का इलाका है, यहाँ पे तो पोर्तुगीज नेवी घूमती थी या ओटोमन नेवी घूमती थी। मुगल नेवी इतनी स्ट्रांग नहीं हो पाई थी कि इस इलाके में वो ज्यादा डोमिनेंट हो पाए। समझ गया? अच्छा, मुगल एक लिमिट से ज्यादा अपने आप को ओटोमन एम्पायर के साथ एसोसिएट भी नहीं करना चाहते थे, क्योंकि ओटोमन एम्पायर में कैलिफेट का सिद्धांत था और कैलिफेट के सिद्धांत में जो आपका सुप्रीम धर्म गुरु है उसकी बात आपको माननी पड़ेगी। तो मुगलों को लगा कि यार ये कैलिफेट का सिद्धांत हमने टर्की के साथ रिश्ते अच्छे करके मान लिया, तो पता चला हमें अपनी बादशाहत के लिए बार बार खलीफा से जाके पूछना पड़ रहा है। तो इसलिए भी एक कारण था कि मुगलों ने बहुत ज्यादा ओटोमन एम्पायर के साथ अपनी दोस्ती नहीं की। तो एक प्रकार का यहाँ पे आपको फॉरेन बैलेंस बनता नजर आ रहा है। नेवी बहुत ज्यादा अच्छी थी नहीं मुगलों की, तो ओटोमन एम्पायर से उतनी दोस्ती नहीं हो पाई, वो इंटेंशनली भी नहीं करना चाहते थे। मुगल्स कभी भी उज़्बेक के साथ उतनी दोस्ती नहीं की, लेकिन Safavid एम्पायर जो ईरान का था उसके साथ डेफिनेटली आप कह सकते हो कि यहाँ पे मुगलों की दोस्ती रही। तो ये आप कह सकते हो कि बेसिक जानकारी थी किसके बारे में, आपकी मुगलों के बारे में, मुगलों की फॉरेन पॉलिसी के बारे में। इसके बाद वाली वीडियो में हम क्या बात करेंगे, Akbar and the Uzbeks. Continue करेंगे, चैप्टर काफी बड़ा है, ऑलमोस्ट अब सौ ही पन्ने बचे हैं इस पर्टिकुलर किताब के। I hope आपको हिस्ट्री में इंटरेस्ट आ रहा हो, पढ़ने में मजा आ रहा हो। अगर आपको पढ़ने में मजा आ रहा है तो जो मेरा एफर्ट है वीडियो बनाने का, that is successful. Thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, that is specifically very helpful. Good bye.